आप सब लोग आज की जो वीडियो है वो रलेटिट है क्रोना वारस जैसा कि आप लोग सब लोग जानते हैं कुछ दिनों से मैं अपने चैनल पर अपडेट करी हूं आप लोगों को क्योंकि मैं यॉर्पिन कंट्री इतली में रहती हूं जहां पर चीन के बाद ये क्रोना वा है और देथ रेट बहुत ज़्यादा हाई होता जा रहा है इवन कि ये जो बिमारी वाइरस था सेप्रेट हुआ था चीन के सूपे वहान में वहां यानि कि चीन ने काफी हद तक कंट्रोल किया है इस वाइरस को लोगों में अवेरनस पैदा करने की वज़ा से लेकिन इतली में दिन बदीन देथ बहुत ज़्यादा हाई हो रहे है हलाकि ये वाइरस चीन में स्टार्ट हुआ था लेकिन डेथ रेट इतली में बहुत ज़्यादा है चीन में जो अब तक की इंटरनेशनल मीडिया के मताबिक जो रिपोर्ट है 3276 लोगों की देथ हुई है और इतली म पर बहुत बड़े बड़े स्टोर्स आप बड़े बड़े ड्वैंड्स बड़े रेस्टोंट्स, कोफे शॉप कस्टूर्ण यहां से पांच मिनेट की वाक पर है प्रैफी तूर यहां पर बड़े सरकारिय आदारे आपको मिलेंगेzar चेंबर ऑफ कॉमक्स मिलेगा लेकिन देखें हर चीज शटडाउन कर दी गई है गौर्वर्मेंट के मताबिक क्योंकि गौर्वर्मेंट ने अनौस किया है कि आफ्टर आउटब्रेक इन इतली क्रोना वाइरस की वज़ा से उन्होंने नेशन वाइट एमर्चनसी नाफिस की वह है और लोगोंको हदायत किया कि बिला जरूरत बिला वज़ा अब बाहर मत आएं लोग कानून को बबंध है और आप जब भी बाहर आते हैं एक उन्होंने डेकलरेशन फार्म इस्यू किया है और वो हमें लेकर जाना है कोई भी बाहर नहीं है और जो शॉप्स है अभी आज जब मेरे हस्बन शॉपिंग करने गए है ग्रॉस्टी करने गए है तो शॉप्स पर भी बाहर स्क्योटी कर्ट्स खड़े किये गए हैं शॉप कीपर्स जो है आपको सिर्फ तीन चार लोगों से जाधा एक टाइम में शॉप में यानि के रशन ही करने दे रहे और पहले लोग वो शॉपिंग करते हैं पर दूसरों को जाधत देते हैं और जहां से हम नॉर्मली सबदिया वगरा लेते हैं वो तो कहते हैं अपना राया आप लिस्ट डाउन कर दो जो चीज़ें आपको चाहिए हम खुद अंदर से शॉप से आपको लाकर देंगे इवन जो लोग पढ़ लिखने ही सकते उनको वो साथ लेकर जाते हैं और कहते हैं किसी चीज़ को टेच नहीं करना और वो आप पॉइंट करें और वो चीज़ें आपके शॉपिंग बैट में डालेंगे और आपको दे देंगे तो इतनी सकती हुई भी है लोग बहुत ज़्यादा परिशान है क्योंके नंबर ओफ देथ रेट इस तो हाइड इन इतली और पिछले 24 गंटों में भी 602 लोगों की देथ हुई है जो बहुत ज़्यादा परिशान कुन सिचुएशन है इवन के मैं अपने बच्चों के साथ पिछले 15 दिन से बाहर नहीं गई हूँ बच्चों को आपको पता है यहाँ पर अपार्टमेंट्स जो हैं बच्चों को Premतार में रखना,मुषकिल होता है यहाँ पार्स वगरा, मैं बच्चे भी जाना स्कूल जाना, पार्क समें जाना कोई ना कोई अपार्टमेंट आई रहती है एक टाम आइशलेशन में गहे हैं बच्चे भी, मैं भी तो बच्चे थोड़े परिशान है लेकिन फिर भी मैं घर में कोशिश कर दी हूँ कोई ना कोई अक्टिवेटी करूँ क्योंकि बहुत जुरूरी है इस ताइम पे अपने अर्तियात करना और जब आप लोग जुरूर बाहर जाए प्लीज प्लीज आप लोग अपने साथ मास बगएरा का लेकर जाएं गलफ पैने और वापिस आतने के बाद उसको फॉरण जाया करते हैं उसका इस्तमाल दुबारा मत करें और पीला वज़ा किसे से ना मिलें बहुत जुरूरी है तो कॉल करके आप वीडियो कॉल करके अपने प्यारों से बात कर सकते हैं क्योंकि दि से मुतासिर हुए हैं और एक लाके करीब जो है इसमें जो लोग हैं रिकावर कर चुके हैं कुरोना वाइरस जो है उन लोगों को ज्यादा अटैक करता है जिनका इम्यून सिस्टम मैंने आपको अपनी प्रीविस वीडियो में बताया है कि कमजोर होता है यो लोग बिमार ह हैं या उनके साथ कोई भी मेडिकल इशू हैं तो प्लीज आप लोग जब भी कहीं बाहर जाएं आकर प्रॉपर अपने हैंड वाश करें गलव वगरा करें और बहुत जरूरत है अगर आपको ग्रॉसरी करनी है या आपको किसी मेडिकल सेंटर में जाना है तो तब भी बाह प्रॉद भी ये कंट्रोल में नहीं आ रहा है इन लोगों के तो इसी इसकी बड़ी वजा ये भी है क्योंकि इनका जो एज गैप है जो जो लोग इतली में रहते हैं वो जानते हैं जो इनके बुड़े हैं बहुत जादा बज़रुग हो चुके हैं उनकी एज बहुत हैं इवन के जो 86 प्लस है आपको अराम से वो अपनी शॉपिंग करते हैं अकेले रह रहे होते हैं क्योंकि इनके बच्चे तो इतने जादा होते हैं एक या दो बच्चा होते हैं वो भी स्टेडी के लिए ये काम के हावाले से आउट आफ टाउन होते हैं तो खुद ही वो यानि के जनाजों में भी शिर्कत नहीं कर सके तो यह मुश्किल टाइम है कंट्री के ओपर हमें क्या कर सकते हैं उनके लिए द्वा करनी चाहिए और जो अधारे मेडिकल रिसर्ट सेंटर जो अभी इस वेक्सिनेशन का बनाने में लगे हैं और जो एक्सपरिमेंट जा रह या उसके बाद प्रॉपर ली वो इसको इंप्लिमेंट करेंगे लेकिन अभी कोई प्रॉपर वेक्सिनेशन नहीं आए जो इसका प्रॉपर हल लेकर यानि कि उससे उनको रिकवरी हो अभी सिरफ हाट जहां पर यह वेक्सिनेशन त्यार भी की गई है अभी इसके टेस्ट जारी है कि इसको इंप्लिमेंट किया भी जा सकता है इस वेक्सिनेशन को मार्किट में लाया भी जा सकता है कि नहीं इसलिए दूआ किजिए कि इस मुझी जो वाइरस से हमारा पीछा जल्दी चूट जाए और इसके इलावा भी जो मैं आपको बताऊंगी इटली में तुम 5,476 लोगों की जान गई है चीन में 3,276 लोगों की उसके बाद स्पेन में जो है देथ रेट बहुत हाई हो रहा है दिन बाद दिन 1,720 लोगों की जो है इसके इलावा इरान में 1,685 लोग जो है अलाग हुए है फ्रांस में 674 लोग 600 में एक दफा पर बताती चलूँ 271 लोगों की यूके में 335 लोगों की इवन के यूके में भी उन्होंने अब जो है जो है ये शॉपिंग सेंटर्स बंद कर दी हैं खेलों की बाहत कहीं भी उन्होंने और जो लोगों को बहुत ज़रूरी ऑफिस जाना है वो ऑफिस से घर से ऑफिस और ऑफिस से घर आए ज 335 यानि 335 हो गए हैं इंग्लेंड में बी न और हॉलन में 179 और कोरिया में 113 जर्मनी में हिलागते हो चुकी है 94 बेल्जिया में 75 और पाकिसान में भी इम्रान खान बहुत अच्छे एक दामात करें हैं उन्होंने भी अच्छी चीज है आप लोगों को इतियात करनी चाहिए इससे पहले कि यह बिलावजा उन्होंने अनौंस किया है कि आप बिलावजा लोगों से कॉंटेक्ट ना करें और यह एक अच्छी चीज है आप लोगों को इतियात करनी चाहिए इससे पहले कि यह बिमारी बहुत जादा लोगों को को लपेट में ले जैसे की इचली में हुआ है कि बहुत ज़्यादा death rate हाई हो गया है मैंने आपको बताया कि इतली में death rate हाई होने की वज़ा से ये भी है कि जो लोग है बहुत ज़्यादा जो हमारे इधर के बुड़े लोग है उनकी एज बहुत ज़्यादा है और उनको अल्रेडी बहुत ज़्यादा like diabetes था hybrid pressure के issues थे और इत्याद ज़रूरी है और कोशिश करें जो भी अक्तमाद हमारी government का रही है उसको respect करें उसको follow करें जैसा कि यहाँ पर एक declaration form उन्होंने issue किया है हमें उसको जब बाहर जाते हैं अपना एक declaration form लेकर जाते हैं उसके पर अपना नाम पता और phone number और अपनी details देते हैं कि हम किस हॉस्पिटल में जा रहे हैं यह हम ग्रॉस्टी करने जा रही हैं तो हम सारा describe करते हैं ताके हमें पुलिस टॉप करें तो वह हमारे पास हमारे document हो यह थी आज की रिपोर्ट सो गाइस बिला वज्जा घर से बायर ना निकलें अपना बहुत सारा ख्याल रिखें मिलेंगे एक और वीडियो में अलाह आफेश